तीसरे चरण का लॉकडाउन चल रहा है, जिसमें ज़रूरतमंदों की संख्या भी बढ़ती चली जा रही है। ऐसे में हम मौजूद हैं बोरीवली शिवाजी नगर में, जो कि ज़रूरतमंदों को यहाँ पर राशन किट दिया जा रहा है। और जो शिवसेना वाहतुक सेना के महाराष्ट्र के पूर्व अध्यक्ष हैं, वो भी महाराष्ट्र का दौरा कर रहे हैं, उनकी भी मौजूदगी है। जगह-जगह जाकर वो भी राशन किट लोगों को दे रहे हैं और सैनिटाइज़र, मास्क लगातार उनकी मौजूदगी में बांटा जा रहा है उनके दिशा निर्देश में। इमाम साहब हैं मस्जिद के शिवाजी नगर बोरीवली के, उनसे चर्चा करेंगे कि यहाँ पर कितने लोगों को राशन किट दिया जाएगा। सर, क्या कहना चाहेंगे, कितने ज़रूरतमंदों के लिए यहाँ पर राशन किट का इंतजाम किया गया?
वैसे तो इससे पहले भी माशाल्लाह इन लोगों ने मदद की, हमज़ा भाई वगैरह थे, फ़हीम भाई थे और अभी दिपक महेश्वरी साहब भी आए हुए हैं, हमज़ा भाई भी है, तो कुछ सौ के ऊपर किट्स अभी आई हुई है माशाल्लाह और अभी अपने हाथ से देंगे। तो ये बहुत बड़ा एक मैसेज है सारी इंसानियत को। ठीक है, अपनी अपनी थॉट है, अपनी अपनी थिंकिंग है, कोई पब्लिक सिटी समझता है, जो भी समझता है, लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर हम मुसलमान भी है और हिंदू भाई भी है, हमने कभी फ़र्क नहीं किया। इससे पहले किट्स आई थी तो हमारा सबसे पहला कॉन्सेंट्रेट था, फोकस था कि हिंदू भाई को भी मिले भाई, जो ज़रूरतमंद है वाक़ियतन। तो जो फैमिली वाले थे हमारे पड़ोस के अंदर हिंदू भाई है, वन प्लस वन ऊपर नीचे रहते हैं, तो वहाँ पर भी हमने पहुँचाया। ठीक है, ये एक मैसेज जा रहा है सारी दुनिया के लिए इन द वर्ल्ड कि भाई हम यहाँ पर ये ना देखें कि ये हिंदू है मुसलमान है, ये क्रिश्चियन है, ये बुद्धिस्ट है। सबसे बड़ी चीज़ है आज की ज़रूरत है। अगर हम एक दूसरे की मदद करेंगे, एक दूसरे की हेल्प करेंगे, तो ये जो संकट घड़ी है और जो मुश्किल घड़ी है इंशाल्लाह ख़त्म होती चली जाएगी। तो हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करेंगे, बहुत बहुत जो है हम बधाई देंगे महेश्वरी साहब को और हमज़ा साहब को कि इन लोगों ने ध्यान रखा। इतनी बुरी जो है पूरी इंडिया के अंदर जो लोग परेशान हैं, ये जगह जगह जा रहे हैं और हेल्प कर रहे हैं। तो ऊपर वाले से हम दुआ करते हैं कि इनकी ऊपर वाला जो है जान में, माल में, इज़्ज़त में, तंदुरुस्ती में, सेहत में बरकत दे और इनको अच्छे काम के लिए और आगे बढ़ाए। बहुत बहुत शुक्रिया।
तो संकट की इस घड़ी में बोरीवली से संदेश देते हुए मस्जिद के इमाम साहब, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हम बुलबुले हैं इसकी ये गुलसिता हमारा, ये संदेश मस्जिद के इमाम साहब द्वारा दिया जा रहा है। आ, सर, क्या कहना चाहेंगे, आज जो तेज़ी से कोरोना वायरस बढ़ रहा है, ऐसे में लोगों से क्या अपील करना चाहें जिससे कि कोरोना वायरस ना फैले?
भाई अपने अपने स्टे एट होम, अपने अपने घरों पर रहे, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपने घरों के ऊपर ही गुजारे, बाहर ना चले, बाहर ना घूमे। अगर थोड़े वक्त के लिए आगे चलकर दुकानें खुलती भी है तो सोशल डिस्टेंस मेंटेन करें, इसके अंदर अपनी भी हिफाजत है, अपने बच्चों की भी हिफाजत है। तो सबसे बड़ा आसान और अच्छा तरीका यही है कि अपने अपने घर के अंदर हम रहे, बिला ज़रूरत बाहर ना निकले। जो भी ज़रूरत है अपनी दूध वगैरह की, राशन की, निकले बाहर और फ़ौरन अपने घर के ऊपर आ जाए। ये सबसे बड़ा असल तरीका है वायरस से अपने आप को बचाने का।
तो मस्जिद के इमाम साहब बोरीवली शिवाजी नगर से संदेश देते हुए चर्चा करेंगे। महाराष्ट्र के पूर्व वाहतुक सेना के अध्यक्ष दिपक महेश्वरी जी की मौजूदगी है, उन्हीं के दिशा निर्देश में महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र के कई जिलों में लोगों को, ज़रूरतमंदों को राशन किट बांटा जा रहा है, उनसे भी हम चर्चा करेंगे। आ, सर क्या कहना चाहेंगे, महाराष्ट्र का दौरा कर रहे हैं, बोरीवली की बात करें या आ, मीरा रोड, दहिसर, कल्याण, हर जिलों में महाराष्ट्र में घूम रहे हैं, लोगों को, ज़रूरतमंदों को आपके दिशा निर्देश में राशन किट दिया जा रहा है।
नमस्कार नियाज़ भाई। <clears throat> नियाज़ भाई, बड़ा बड़ी खुशी होती है कि हम मस्जिद में यहाँ पहुँचे बोरीवली में, शिवाजी नगर में। यहाँ की जो ज़रूरत थी, जो हमारे साजिद, जो हमारा विभाग उप विभाग अध्यक्ष है यहाँ का, उसने जो मैसेज दिया है कि यहाँ पे जो किट की रिक्वायरमेंट्स है, तो हमने ये फ़ैसला किया कि हम मस्जिद में इसको पहुँचाएँ। और मस्जिद में जैसे इमाम साहब ने कहा, बहुत खूब बहुत खूबसूरती से कहा था कि यहाँ पे कोई ऐसा नहीं है कि कोई हिंदू है, कोई मुसलमान है या कोई क्रिश्चियन है। ये बड़ा नाज होता है सुनते हुए कि आज भी भाईचारा का एक जो सेहरा दिखता है वो यहाँ महफूज है एकदम। और मुझे गर्व है इसके ऊपर, और हम यहाँ तक पहुँचे उस पर भी मुझे गर्व है। हमारी वाहतुक सेना की टीम हमारे साथ में है, हमज़ा है, विजय वैती है, साजिद है और बाकी लोग भी है। लेकिन सबसे बड़ा गर्व ये है कि इमाम साहब का जो मैसेज था बहुत खूबसूरत था। मैं नाज करता हूँ और मैं शासन से ज़रूर बोलूँगा कि इस पर गौर करें कि ये जो बैरता है इसको दूर करे, लेकिन सारे भाई है इसको लक्ष्य में रखें।
आ, क्या कहना चाहेंगे, महाराष्ट्र के आप अध्यक्ष रह चुके हैं, ऐसे में लगातार देखते हैं हम रास्ते से जो ज़रूरतमंद लोग हैं चलते चले जा रहे हैं, हज़ार से बारह सौ किलोमीटर, उनके पैरों में छाले भी पड़ चुके हैं, मगर रुकने का नाम नहीं लेते। ऐसे में उन लोगों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
बड़ा दुख है कि आ, कुछ देरी हुई है शासन से, आ, इनके लिए जो प्रवास की जो तैयारी करनी थी, लेकिन तैयारी चालू है, शासन अपने काम में जुड़ी हुई है, लेकिन वक्त तो लगेगा क्योंकि इतना आसान नहीं है करना, क्योंकि सबका जो सिस्टम से नाम लेना है, उसके सिस्टम से उसकी रूटीन बनानी है, तो वो सब बड़ा मुश्किल काम है। तो जो निकल चुके हैं, मैं बोलूँगा कि अगर वो थक चुके हैं यहाँ रह के और निकले हैं, तो मैं ऊपर वाले से बस इतनी दुआ करूँगा, इतने ही मैं भगवान से विनती करूँगा कि उनमें शक्ति देवे कि वो अपने मंजिल तक पहुँचे और खुशहाली से पहुँचे। और सबसे ये बोलूँगा कि रास्ते में जहाँ भी उनकी मदद कर सके, हम महाराष्ट्र में उनकी मदद करें और उनका सहयोग करें सो that उनको तकलीफ़ रास्ते में नहीं हो।
तो दिपक महेश्वरी जी संदेश देते हुए जो लोग रास्ते में हज़ार बारह सौ किलोमीटर चल रहे हैं और दिपक महेश्वरी का आपने वीडियो देखा होगा कि पिछले दिनों लगातार वो ऐसे सैकड़ों लोगों को बिस्किट, पानी और सुख, बाकी कई सुख सुविधाएं बांटते हुए नजर आए थे। तो कैमरा पर्सन राशिद के साथ मैं Niyaz Khan, STV news, Mumbai.
हमें लाइक करें। मुंबई और महाराष्ट्र से जुड़ी हर खबर के लिए STV NEWS को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें और पाएं ताजा तरीन खबरें।